नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज के 18 जून 2022। देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हमारे पास में दो ही इश्यूज़ हैं। एक तो इशू रहेगा WTO ने देखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में वेवियर को अप्रूवल दे दिया है कि कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल करने के लिए जो वैक्सीन्स अवेलेबल हैं वो डेवलपिंग और लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ के पास में भी अवेलेबल होने चाहिए। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। दूसरा हम देखेंगे L G B T Q I plus community को क्या-क्या चैलेंजेस देखने पड़ रहे हैं कि दिखावा तो कुछ और हो रहा है, रियलिटी में बोला अंदर ही अंदर इस कम्युनिटी को बहुत सारे चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं। जानेंगे इस मुद्दे को भी। तो दो इश्यूज हैं, दोनों को देखते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है अ बीलेटेड करेक्टिव। देखो अभी दो साल पहले से जब से ये पेंडेमिक आउटब्रेक हुआ है तब से इंडिया और साउथ अफ्रीका ने WTO में लगातार प्रपोजल दिए हैं कि जो पेटेंट है उसको वेव कर दो, इसका मतलब उसमें छूट दे दो, जिससे कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनको भी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स ईजीली अवेलेबल हो सके, एक इक्विटेबल एक्सेसिबिलिटी इंश्योर हो सके। ये मुद्दा लगातार WTO में दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर उठाया। तो ऐसे में आज देखो दो साल बीतने के बाद में जब बारहवीं मिनिस्टीरियल मीटिंग चल रही है अभी जिनेवा में, तब और एक्स्ट्रा टाइम में जब बात पहुंच गई तब जाकर के अप्रूवल मिला है कि चलो ठीक है, वैक्सीन इक्विटी के प्रिंसिपल के बेसिस पे हम देखें तो वाकई में हमें अप्रूवल दे देना चाहिए। अब पेटेंट क्या होता है वो आपको पता होगा कि जब भी कोई इंडिविजुअल अपना दिमाग लगा करके कुछ नया इनोवेटिव काम करता है, कुछ भी नई चीज़ बनाता है, ठीक है, या तो उसका फार्मूला उसके पास में होता है, उसका फार्मूला उसने तैयार किया है, ठीक है, या कोई चीज़ बना करके खुद ने ही प्रोटोटाइप लॉन्च भी कर दिया। तो ऐसी परिस्थितियों में ये पॉइंट हो जाता है कि वो जो आइडिया है ना, जिसके बेसिस पे वो प्रोग्राम, वो जो आउटपुट आपने तैयार किया, जो मार्केट में बिक रहा है, लोग पसंद भी कर रहे हैं, लोगों की ज़रूरत भी है, वो आइडिया आप क्या करवा लेते हो, पेटेंट करवा लेते हो, सिक्योर करा लेते हो खुद के लिए कि जी मैंने इतनी मेहनत से ये आइडिया बनाया है तो इस आइडिया को जो कोई भी यूज़ करेगा वो बदले में मुझे या तो मेरे से अप्रूवल लेगा या फिर उसके बदले में मेरे को कुछ पेमेंट देगा, ठीक है। तो ये पेटेंट वाला सिस्टम अप्लाई होता है वैक्सीन्स पे। जैसे कि हमें पता है कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक हुआ तो उसके बाद में जो वैक्सीन डेवलप करने की बात हुई कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक के बाद में, तो उसमें ये सवाल था कि वैक्सीन कौन डेवलप करेगा। अब डेवलप करने के लिए तो बहुत सारा पैसा चाहिए क्योंकि रिसर्च होती है, मतलब वायरस की पूरी स्टडी करके फिर बाद में उसको रोकने के लिए वैक्सीन तैयार किया जाता है। तो ये काम कौन कर सकता है? कॉरपोरेट वर्ल्ड वाले, क्योंकि उनके पास में पैसा भी है, इंस्ट्रूमेंट्स भी है, स्किल्स को वो हायर कर सकते हैं, स्किल सेट को आराम से काम करवा लिया।
ऐसे में वर्ल्ड की जो बड़ी बड़ी कंपनीज थी गिनी चुनी, उन्होंने वैक्सीन डेवलप करवा लिया। अब वैक्सीन डेवलप करवाया तो पेटेंट करवा लिया कि भाई हमारा बनाया हुआ नुस्खा है, हमारा ये तरीका है, हम ऐसे ही किसी को शेयर कर दें क्या। तो इंडिया और साउथ अफ्रीका ने शुरू से ही ये बात कही कि वैक्सीन एक बार डेवलप हो जाता है तो वैक्सीन पूरी दुनिया को इक्विटेबल मैनर में सबको समान तरीके से देखा जाए तो एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए वैक्सीन की। और इंडिया साउथ अफ्रीका की इस मुहिम को बहुत सारे डेवलपिंग कंट्रीज़ ने ज्वाइन भी किया, पर जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ थे, मेजरली यूरोपियन कंट्रीज़, उन्होंने लगातार ऑब्जेक्शन किया कि जी हमारे यहाँ पर इतनी मेहनत के बाद में वैक्सीन डेवलप हुआ है, हम ऐसे ही फ्री में थोड़े ना बांट दें, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आती रही और ये पेंडेमिक ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि ये तो सिंपल सा है कि जब तक एक भी बंदा इस पेंडेमिक से इम्यून नहीं है तब तक कोई भी सेफ नहीं है इस बीमारी से। तो ऐसे में पूरी दुनिया को सेफ करने के लिए मास लेवल पर वैक्सीन एक्सेसिबिलिटी अवेलेबल होनी ज़रूरी हो जाती है। तो इस पूरे डिबेट को ध्यान में रखते हुए WTO की जो मिनिस्टीरियल कॉमर्स मिनिस्टर की जो मीटिंग हो रही है, उस मीटिंग में फाइनल ये अप्रूवल मिला है। इंडिया ने डेवलपिंग कंट्रीज़ को भी इसमें आड़े हाथों लिया है कि आप लोगों ने सही तरीके से नेगोशिएट नहीं किया। अगर डेवलपिंग कंट्रीज सारे मिलकर के अगर दबाव बनाते डेवलप्ड कंट्रीज़ पे तो डेफिनेटली वो पहले ही बात को मान जाते। पर फिर भी ये जो डिसीजन है बोला बहुत प्रोग्रेसिव है। इसके अलावा वही बात है, देर आए दुरुस्त आए, ठीक है। The deal has come too late is therefore correct to an extent. चलो ठीक है, देर आए दुरुस्त आए, कुछ तो अच्छा है कम से कम। अब सवाल क्या है कि अभी आप कोविड को रोकने के लिए प्रिवेंटिव अप्रोच अपना रहे हो जिसमें कि वैक्सीन दिया जाता है। वैक्सीन में बेसिकली क्या होता है, वायरस के ही कुछ ना कुछ ऐसे कंटेंट होते हैं जो कि हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम को ट्रेनिंग देते हैं कि जी आपको इन्फेक्शन दे दिया गया, अब आपकी बॉडी उसको रिटेलिएट करेगी, ऑब्जेक्ट करेगी। तो ऐसे में हम सीवियरिटी से बचने की कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा खतरनाक इन्फेक्शन ना हो जाए, क्योंकि हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम ऑलरेडी हमने जानबूझ करके इन्फेक्ट करवा लिया वैक्सीन के थ्रू, जिससे फिर आने वाले टाइम पर अगर रियल में भी नेचुरल इन्फेक्शन भी होता है तो हम डील कर लेंगे। तो ऐसे में बात ऐसी है कि इन्फेक्शन के खिलाफ में तो ये प्रोटेक्शन है नहीं, बस केवल ये है कि सीवियर इन्फेक्शन ना हो। ये एक पॉइंट अभी तक पॉइंट हमें समझ में आता है, क्योंकि ये कोई दवाई तो है नहीं, ये तो प्रिवेंटिव अप्रोच है कि एक बार अगर इन्फेक्शन हो गया तो फिर आपकी बॉडी रेडी है लड़ने के लिए, दोबारा इन्फेक्शन होगा तो लड़ने के लिए तैयार है आपकी बॉडी। कुल मिला के बात है कि इन्फेक्शन को रोकना तो पॉसिबल नहीं है, बट इन्फेक्शन से फाइट करने की तैयारी हम कर लेते हैं। अब देखो, ये जो पेटेंट वेवियर दे दिया गया, वेवियर का मतलब छूट देना, अब ये छूट दे दी गई है पेटेंट की, तो क्या वैक्सीन बनाना आसान है? तो इसका जवाब है जी बिल्कुल भी नहीं, अभी भी चैलेंजेस बहुत सारे हैं। कैसे? देखो, कोविड पेशेंट्स की बात करें तो अभी पूरी दुनिया में अभी लगातार फैलता चला जा रहा है और जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ है मेजरली, जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ हम जिनको बोल सकते हैं, उनमें अभी भी प्रॉब्लम अभी भी कंटिन्यू चल रही है। जैसे चाइना जैसे कंट्री फेस कर रहे हैं तो बाकी तो प्रॉब्लम है ही। अभी तक क्या था कि इंडिया जो कि जेनेरिक ड्रग्स के लिए वर्ल्ड फार्मेसी के तौर पे फेमस रहा, तो जब कभी भी इंडिया को कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं मिलती थी तो इंडिया रिवर्स इंजीनियरिंग लगाता था। रिवर्स इंजीनियरिंग का मतलब क्या हो गया कि कोई भी ड्रग आ गई, उस ड्रग को उल्टा खोल करके, जैसे मशीन बन के आ गई, मशीन को खोल करके उसकी स्टडी की और फिर उस स्टडी के बेसिस पे कुछ नया प्रोडक्ट बना दिया जो कि सस्ता बेचना शुरू कर दिया। तो ये थी जेनेरिक ड्रग्स, क्योंकि ओरिजिनल ड्रग तो क्या हो गई, आपने पूरी मेहनत की, पूरा रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया, तब जा कर के वो प्रोटोटाइप तैयार हुआ। प्रोटोटाइप मतलब एक तरीके से एक, एक सैंपल तैयार हुआ, फिर उस सैंपल से आपने अंडरस्टैंड किया, सर्वे करवाया, इम्प्लीमेंट करवाया उन कामों को, तो आपने एक्सपेंड किया काम को। तो वो चीज़ें देखो, ड्रग जो होती है उस पर तो चल जाती है, पर यहाँ पर वैक्सीन की बात आती है, एक डिफरेंट चैलेंज दे रहा है, क्योंकि इसमें पेटेंट, पेटेंटेड नॉलेज है ना, उसके कोलैबोरेशन के बिना वैक्सीन डेवलप करना थोड़ा सा ट्रिकी है। तो ऐसे में वैक्सीन की रिवर्स इंजीनियरिंग करके फिर जेनेरिक वैक्सीन डेवलप करना अपने आप में बहुत मुश्किल है। तो ऐसे में मजबूरी है कि जिनके पास में पेटेंट कराया हुआ ये मेथड है, जिन लोगों ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट कराया और जिन्होंने पेटेंट करवाया, वो जब तक कोलैबोरेशन में नहीं आते हैं तब तक वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग करना थोड़ा सा मुश्किल है। इसका मतलब कि केवल पेटेंट में छूट देने से ही काम नहीं चलेगा। यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरर्स वैक्सीन डेवलप कर रहे हैं उनकी हेल्प की भी ज़रूरत होगी, उनकी टेक्निकल स्किल और रॉ मटेरियल्स की भी रिक्वायरमेंट होगी। अरे भाई, रॉ मटेरियल ही नहीं होगा मार्केट में तो क्या रिवर्स इंजीनियरिंग करके आप क्या प्रोड्यूस करोगे? तो ऐसे में, और दूसरा टेक्नोलॉजी कौन सी अप्लाई की है, क्या इंडिया के पास में जो टेक्नोलॉजी, अभी चलो हमारे भी वैक्सीन कई डेवलप हुए हैं, बट जो मास लेवल के प्रोडक्शन की हम बात कर रहे हैं लार्ज स्केल पे, जिससे कि पूरी दुनिया को वैक्सीन हम सप्लाई कर सकें, या फिर हम क्यों, कोई भी कंट्री मान लो प्रोडक्शन करना चाहे जहां पर कि वैक्सीन एक्सेसिबिलिटी इंश्योर नहीं हो पा रही है, तो उस केस में वहां पर टेक्नोलॉजी, टेक्निकल स्किल सेट और रॉ मटेरियल, ये दो चीज़ों की हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी। तो उन कंपनीज को आगे आना होगा जो कंपनियां पेटेंट लेके बैठी हुई हैं। केवल पेटेंट से छूट दे करके कि जी हाँ करो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें ऑब्जेक्शन नहीं है, बट ऑब्जेक्शन नहीं है या आपका पैसिव रोल हो गया, आपको एक्टिव रोल प्ले करने की जरूरत है जहां पर आप टेक्नोलॉजी और स्किल सेट भी सप्लाई करो जिससे कि प्रोडक्शन हो सके एक्चुअल में जो रिक्वायरमेंट है इस वैक्सीन की कोविड को कंटेन करने के लिए। इसका छोटा सा एग्जाम्पल है, एस्ट्राजेनेका वैक्सीन हुआ जिसमें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने रिसर्च किया, सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के पास में लॉजिस्टिक अवेलेबल था, दोनों ने में कोलैबोरेट किया, तब जाकर के एस्ट्राजेनेका वैक्सीन जिसको हमने कोविशील्ड बोला, वो वैक्सीन तैयार हो पाया। समझ गए? तो ऐसे में कोलैबोरेशन हुआ तब आउटकम निकला। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का knowledge, Serum Institute of India का टेक्नोलॉजी, अब ये जब तक दूसरी कंपनियों के साथ शेयर नहीं करेंगे तो फिर आप चाहे कितना ही छूट दे दो दूसरों को, क्या पता पड़ेगा कि वो कितना रिवर्स इंजीनियरिंग करेंगे एक लिमिट तक। चलो एक कदम तो क्लियर हुआ, क्या कि कम से कम एक ग्लोबल कंसेंसस तो निकल के आई ना कि इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए सबको इक्विटेबल, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन में लाने की ज़रूरत है। तो पहला कदम तो क्लियर हो गया पेटेंट वेवियर का। अब टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का जो मुद्दा है, नॉलेज ट्रांसफ़र का जो मुद्दा है, उसको भी सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है। तब जाकर के ये वैक्सीन मास स्केल पे डेवलप हो पाएंगे, तब जाकर के इस बीमारी को हम अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है अ मंथ ऑफ Pinkwashing. देखो आर्टिकल को यहाँ पर लिखा है, अ, सुखमनी मलिक के द्वारा लिखा गया ये आर्टिकल है। इनका ये कहना है जून मंथ की अगर बात करें तो सोशल मीडिया को उठा करके देखो, विबग्योर कंटेंट, विबग्योर का मतलब अलग-अलग कलर्स में कंटेंट को अपलोड किया जा रहा है अलग-अलग कमेंट्स के साथ में। चलो ये तो बात हो गई सोशल मीडिया की। दूसरी तरफ वॉलमार्ट, मेटा, ये जो कंपनियां हैं ये भी L G B T, L G B T community को प्रमोट करने के लिए कैंपेन चला रही हैं, या फिर उनके प्रोटेक्शन के लिए, प्रमोशन नहीं कहेंगे, प्रोटेक्शन के लिए, उनकी डिग्निटी के लिए कैंपेन चला रही है। तो ऐसी परिस्थितियों में आप देख और, और वो दिखाते क्या है, रेनबो। रेनबो का मतलब अलग अलग मतलब वेरिएंट, वेरिएंट तो क्या कहेंगे हम, मतलब ये कह सकते हैं कि अलग अलग बिहेवियर जो होता है एक इंडिविजुअल के, इंडिविजुअल्स के, उन बिहेवियर्स को शो करते हुए। अब L G B T Q I community, that means lesbian, gay, या फिर आप देख सकते हो ये जो, अ, क्वीर कम्युनिटी होती है, इन सबको रिप्रेजेंट करने के लिए इनको अलग अलग कलर कोड से शो किया जाता है रेनबो में। इसीलिए विबग्योर वर्ड आ गया। विबग्योर में ये वॉयलेट, अ, इस तरीके से अलग अलग कलर्स आई हैं, ठीक है, blue, green, yellow, orange, red, इस तरीके से ये कलर होते हैं, ठीक है। ओवरऑल अगर देखो तो अलग-अलग कलर के बेसिस पे शो किया जा रहा है। तो कलर वेरिएंट जो ये है सतरंगी दिखाना, वो सतरंगी का मतलब L G B T Q community को शो किया जा रहा है। अब देखो ये प्राइड मंथ होता है जून का महीना, ठीक है, क्वीर कम्युनिटी या ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के प्रमोशन के लिए। अब इसमें क्या है, पॉलिटिकल मूवमेंट के तौर पे पॉलिटिशियंस भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं और कॉरपोरेट हाउसेस भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। पर यहाँ पर एक दोगलीपंथी देखने को मिल रही है, क्या कि आप केवल जून मंथ में तो अपनी तरफ से शो कर देते हो empathy L G B T Q plus community के लिए, बट दूसरी तरफ देखा जाए तो हमारे यहाँ पर 2019 में ट्रांसजेंडर एक्ट आया 2019 का, उसमें आपने इक्वालिटी एक्ट जो है उससे संबंधित कोई भी प्रोविज़न नहीं डाला। मतलब यूएस में ट्रांसजेंडर एक्ट है, वहाँ पर इक्वालिटी एक्ट भी है। इसका मतलब आप किसी एक कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करना चाहते हो, उनकी वेलफेयर इंश्योर करना चाहते हो, तो उनमें इक्विटी का तो प्रोविज़न होना ही चाहिए, ठीक है। अब इक्विटी के प्रोविज़न के बिना आप उस कम्युनिटी को प्रोटेक्शन दे रहे हो तो कहाँ पर वो सोसाइटी में गारंटीड अपनी प्रोटेक्शन इंश्योर करवा पाएंगे। तो ऐसे में बोला इंडिया में ट्रांस एक्ट तो पारित हो गया बट इक्विटी एक्ट पारित नहीं हुआ, जो कि ठीक बात नहीं है। कारण क्या है? क्योंकि आप रियलिटी से फिर दूर जाते हो। इसमें ये पॉइंट बताया जा रहा है कि पॉलिटिशियंस जो कोई भी हैं, जैसे एमपी एमएलए जो भी हैं, वो अपनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो भी अपने को दिखाना है वो तो शो कर देते हैं, बट रियल में जब लॉ बनाने की बात आती है तब वहाँ पर वो कहीं ना कहीं अपनी कंजूसाई बरत देते हैं। बोले एग्जैक्टली यही चीज़ हम कॉरपोरेट वर्ल्ड में भी देख पा रहे हैं। कॉरपोरेट वर्ल्ड की बात करें, लगभग इस जून महीने की बात करें, LGBTQ pride community pride month की बात करें, तो इसमें लगभग 50 से 100 बिलियन डॉलर तक एन, आ, मतलब इस मंथ के टाइम पे मैक्सिमम कमा करके पूरे एनुअली इनकम होती है। और इसमें कंट्रीब्यूशन मेन होता है किस कम्युनिटी के बेसिस पे, LGBTQ community, चाहे कोई प्रमोट करे उनको या फिर इनका खुद का पार्टिसिपेशन हो खुद के राइट के लिए। तो ऐसे में जो क्वीर लिबरेशन की बात हम कर रहे हैं, LGBTQ community की लिबरेशन की बात करेंगे, फ्रीडम की बात कर रहे हैं, बोलो कॉरपोरेट वो एक तरफ तो अपनी तरफ से क्वीर कम्युनिटी के लिए कैंपेन चलाते हैं और दूसरी तरफ वही कॉरपोरेट पॉलिटिशियन को भी फंडिंग देते हैं जो पॉलिटिशियन LGBTQ community के खिलाफ में कानून बनाते हैं। तो बोले इस तरीके से दोगलीपंथी आ गई। इसके साथ में अगर देखा जाए तो एक सिनेरियो अभी देखने को मिल रहा है कहाँ पे, वेस्टर्न वर्ल्ड में, जहाँ पर इस पर्टिकुलर कम्युनिटी LGBTQ community को यूनिक कंज्यूमर बेस के तौर पे देखा जाता है और उनके लिए मार्केटिंग फंडे तैयार किए जाते हैं। ठीक है, अब जून मंथ है, LGBTQ community है, अब इसके लिए मार्केटिंग वाले बैठे हैं, डिजिटल मार्केटिंग मार्केटिंग वाले, वो तैयार करेंगे ऐसे फॉर्मूलाज जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा उनका मार्केट में प्रोडक्ट बिके, चाहे वो सर्विस है चाहे गुड है वो उनका। तो ऐसे में वो क्या तैयार करते हैं, अपना एक सिस्टम, और इस, इस मंथ में LGBTQ theme का यूज़ करते हुए अपने प्रोडक्ट को मैक्सिमम बेचते हैं। ठीक है, इसको बोलते हैं Pinkwashing. बोले इस Pinkwashing का मिसयूज़ बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। अभी अमेरिका में एक कंपनी है AT&T, ये टेलीकम्युनिकेशन और इनसे संबंधित डील करने वाली कंपनी है ये। ठीक है, इस कंपनी ने अपनी स्ट्रेटजी इस तरीके से बनाई है अभी, जिसमें एक कैंपेन शुरू किया है टर्न अप द लव, जिसमें ये था कि यूएस में जो LGBTQ community है उसमें LGBTQ community के लिए सबसे बड़ा जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन काम कर रहा है उसके साथ कोलैबोरेट किया और ये मूवमेंट शुरू किया। अब ये मूवमेंट शुरू किया तो क्या टारगेट है, LGBTQ रंग का फ़ायदा उठा रही है कि नहीं ये कंपनी अपने आप को और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए कि जी हम सिंपैथी दिखा रहे हैं, राइट। दूसरी तरफ ये बताया जा रहा है राइटर के द्वारा कि लेस इज मोर, वॉलमार्ट ने भी अपनी तरफ से प्राइड वॉलमार्ट प्राउड इस तरीके से एक कैंपेन शुरू कर रखा है, जिसमें अपनी तरफ से एक शो ऑफ होना कि जी LGBTQ community के लिए हम भी सेंसिटिव हैं। पर अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो वॉलमार्ट ने मिलियंस ऑफ डॉलर्स उन पॉलिटिशियंस को डोनेट किए हैं जिन्होंने LGBTQ plus community के लिए प्रोटेक्शन को विड्रॉ करने के लिए सपोर्ट दिया। तो बोले ये चीज़ क्या दिखाती है, वॉलमार्ट की दोगलीपंथी। सेम चीज़ आप अप्लाई कर दो दूसरी जगह पर कि जहाँ जहाँ पर भी फंडिंग एक तरफ तो आप प्रमोट करने की बात कर रहे हो LGBTQ community को, और दूसरी तरफ आप बात कर रहे हो विड्रॉ करने की और या फिर उन्हीं के खिलाफ में कोई कानून बनाए उनको सपोर्ट करने की। OTT platforms में भी नेटफ्लिक्स की बात कराई जा रही है, अमेजॉन प्राइम की बात की जा रही है। इनमें ये कहा जा रहा है कि अभी रिसेंट नेटफ्लिक्स का मार्केट बड़ा डाउन चल रहा है, तो ऐसे में जब डेढ़ सौ एम्प्लॉयज़ को फायर किया गया, ठीक है, नौकरी से निकाला गया, तो उनमें ज़्यादातर LGBTQ community के इंडिविजुअल्स थे, जबकि LGBTQ community का यूज़ करके नेटफ्लिक्स ने बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाए हैं अपने यहाँ पे, अपने प्लेटफॉर्म पे शो भी करता है, बट उसके बावजूद भी जब फायरिंग हुई तो LGBTQ community के ज़्यादातर लोगों को फायर किया। तो बोले इस तरीके से कॉरपोरेट हाउसेस बहुत ही ज़्यादा दोगलीपंथी दिखाते हैं। इसके आगे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की बात कर लो, चाहे फेसबुक हो चाहे ट्विटर हो। अब इनमें ये देखा जाता है कि एल्गोरिदम को अगर समझा जाए ना तो पता ये पड़ता है कि अगर किसी पोस्ट को डाल करके छोड़ दिया जाए, अपने हिसाब से उस पोस्ट को प्रमोट होने दिया जाए, तो पता ये पड़ता है कि फेसबुक और ट्विटर की जो एल्गोरिदम है वो इस तरीके से काम करती है कि एलजीबीटी कम्युनिटी को ट्रोल, that means उनको क्रिटिसाइज़ करने वाले जो कमेंट्स हैं ना, उनको ज़्यादा प्रमोशन मिलता है। इसका मतलब एक क्वीर फोबिया फैल रहा है कि LGBTQ community से बिलोंग करने वाले लोग कुछ अलग ही होते हैं। इस तरीके की जो पोस्ट होती है ना, उनको प्रमोशन बहुत ज़्यादा मिलता है ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की एल्गोरिदम के बेसिस पे, जो कि बोला बहुत ज़्यादा पार्शियलिटी शो करता है। तो ऐसे में कॉरपोरेट जो है वो इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते हैं कि आप किसी कम्युनिटी को एक तरफ तो इंक्लूड करने की बात कर रहे हो और दूसरी तरफ उसी को क्रिटिसाइज़ करने वाली चीज़ों को आप प्रमोट कर रहे हो या फिर उनकी जड़ें काटने वाली चीज़ों को आप प्रमोट कर रहे हो। तो प्रॉपर अगर बात करी जाए तो ये तो वेस्टर्न वर्ल्ड की रियलिटी है। इंडिया की बात हमने कर ली कि ट्रांस एक्ट 2019 इंडिया में आ तो गया, बट इक्विटी एक्ट नहीं लाया गया। तो आप इक्विटी नहीं दे करके, वही बात है अंबेडकर वाली बात कि फ्रेटर्न क्या लिबर्टी, इक्विटी, फ्रेटर्निटी, ये तीन ऐसी ट्रिनिटी है, इन तीनों में से किसी एक को भी आप डिवाइड कर दोगे तो दो की कोई वर्थ नहीं रहती। भाई सीधी सी बात है कि आपने लिबर्टी दे दी बट इक्विटी नहीं दी, तो इस केस में जो लोग पावरफुल हैं वो और ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे उस स्वतंत्रता का यूज़ करके। और इक्विटी अगर दोगे और लिबर्टी आप दे नहीं रहे हो, इसका मतलब एक इंडिविजुअल कुछ इनोवेटिव कर ही नहीं पाएगा। तो ये वैल्यूज़ यहाँ पर मिस हो जाती है। तो ओवरऑल पॉइंट क्या रहा है कि लिबर्टी दे रहे हो तो इक्विटी भी दो, इक्विटी दे रहे हो तो फ्रेटर्निटी अपने आप प्रमोट हो जाएगी फिर।
ठीक है, लोगों में एक्सेप्टेबिलिटी आ जाएगी, पर वो वहाँ पर कहीं ना कहीं मिसिंग है। ये बहुत ही शानदार लिंक अपने आप ही बन गया है, अंबेडकर जी वाली जो बात है, ट्रिनिटी, ठीक है ना। ये आपको ट्रिनिटी वाला जो ऑप्शन है, पॉइंट है, ये कहाँ पर मिलता है, इलेवेंथ क्लास की जो बुक है ना अपनी, क्या नाम उसका, कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, उसमें है ये, ठीक है। ढंग से पढ़ना उसको, एक छोटा सा कॉलम है, बढ़िया। इसके अलावा ये चीज़ इसमें बताई हुई है, लक्ष्मीकांत में मेंशन्ड है ये चीज़, पर वो वहाँ से उठाई हुई कंटेंट है, बड़ी अच्छी बात है ये। खैर आ जाइए आगे। तो L G B T Q plus movement की अगर बात करें तो देखो जितना वेस्ट में इन्फ्लुएंस है ना, उससे इंडिया थोड़ा सा इम्यून है अभी तक, पर हम ये भी नहीं कह सकते कि हंड्रेड परसेंट इम्यून है, कुछ ना कुछ मूवमेंट्स हमारे यहाँ चलते रहते हैं। जैसे अमूल है, यू, यूनाइटेड नेशन एड्स जो है, यू एन एड्स, इनके द्वारा भी अपनी तरफ से कैंपेन चलाए जा रहे हैं L G B T Q community से रिलेटेड अवेयरनेस और इनके सोसाइटी में इंक्लूजन को लेकर के। पर वही बात है कि पॉलिटिशियंस जो हैं वो कहीं ना कहीं अंदर जा कर के जब लॉ बनाने की बात आती है तो L G B T Q community के लिए फेवर की बात करते ही नहीं है। अब सवाल यह है कि एक्चुअल में जो पॉलिटिशियन चाह रहे हैं, जो कोई भी ये इंडिया में कॉरपोरेट वर्ल्ड के लोग करना चाह रहे हैं, वो चीज़ें कितना अपने आप को साबित कर पाती है वो वक्त बताएगा। बाकी एक पॉलिटिकल एंगेजमेंट और एक प्रॉपर इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा निर्णायक रोल निभाने वाला है L G B T Q community की बात करें तो, ठीक है। तो ओवरऑल अगर देखें तो L G B T Q plus community का अगर लिबरेशन देखें, इनकी फ्रीडम की बात करें, तो ये एग्जैक्टली वैसे ही फाइट है जैसे कि सिविल राइट्स के लिए फाइट हुई है वेस्टर्न कंट्रीज़ में या हमारे यहाँ पर, ठीक है। तो ये था पूरा scenario L G B T Q plus community. अब इस कम्युनिटी से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट है ना, उससे बढ़िया एक अच्छा सा नोट मेकिंग कर लेना, क्योंकि ये वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी में आ जाते हैं। ये गवर्नमेंट ने क्या स्कीम चला रखी है, क्या क्या बेनिफिट पहुंचाने की बात कर रहे हैं, इस कम्युनिटी में किस किस को कंसिडर किया जाता है, डेफिनेशन अच्छे से लर्न करो, ठीक है। एक नोट मेकिंग कर लो, क्योंकि ये इस तरीके के आर्टिकल बहुत रेयर आते हैं, ठीक है। पर ये इश्यूज अपने आप में बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड होते हैं। जब भी वल्नरेबल सेक्शन के ऊपर कुछ लिखना हो तो उसमें ये चीज़ बहुत हेल्दी होती है आपके लिए। ओके, सो डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much.